मेष राशि वालों के लिए आज विक्ट्री का दिन है। आज जितने भी चैलेंजेस आपके लाइफ में आएँगे, आप हर एक चैलेंज को बहुत सक्सेसफुली हैंडल करके विक्ट्रियस होंगे। वृषभ राशि वालों के लिए आज का दिन बहुत मौज मस्ती वाला है। आज आप परिवार के साथ और दोस्तों के साथ घूमने फिरने जाएँगे या घूमने फिरने जाने का प्रोग्राम प्लान कर लेंगे। मिथुन राशि वालों के लिए आज का दिन थोड़ा उदासी भरा है। आज आप बहुत सारी पुरानी बातों को याद करके या दुखी हो रहे हैं। यही बातें आपके फ्यूचर के लिए एक्सपीरियंस की तरह काम आएँगी। आप इन चीजों को हमेशा के लिए याद रखेंगे और फ्यूचर में सेम गलतियाँ नहीं करेंगे जो आपने अभी तक की है। ये लेसन आपको आज के दिन से मिलेगा। कर्क राशि वाले आज के दिन ओवर कॉन्फिडेंट है, बहुत सारे काम अचीव करना चाहते हैं, शायद बहुत सक्सेसफुल हुए हैं अभी तक जो किया है उसमें, इसलिए ओवर कॉन्फिडेंट हो गए हैं। मगर थोड़ा सा संभाल के आगे कदम रखिएगा, एक एक कदम फूक फूक के रखिएगा, क्योंकि आगे कुआँ या खाई भी हो सकती है। सिंह राशि वालों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। आज आप बहुत ज्यादा सोशली कनेक्टेड रहेंगे और बहुत सारे लोगों के बीच में पॉपुलर होंगे। कन्या राशि वाले आज बहुत सारी पुरानी बातें याद करके दुखी हो रहे हैं। उनके आगे बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज और बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जिनको अगर अचीव करना चाहें तो बहुत सक्सेसफुल होंगे, मगर वो उन चीजों को नजरअंदाज करके अपनी पुरानी गलतियों पर ज्यादा सोच रहे हैं। तुला राशि वालों के लिए आज का दिन अच्छा है। आज आप अपने प्रेमी से या अपने स्पाउस से बहुत कनेक्टेड रहेंगे, आपके परिवार वालों से बहुत कनेक्टेड रहेंगे और सबके बीच अच्छी बात यह है कि आपको भरपूर प्यार मिलेगा आज के दिन। वृश्चिक राशि वालों के लिए आज फाइनेंशियल गेन्स का दिन है। आज आपको फाइनेंसेस से रिलेटेड कोई ऐसी खुशखबरी मिलने वाली है जहाँ पे कि आपका फाइनेंशियल ग्रोथ होगा और फाइनेंशियल गेन होगा। धनु राशि वालों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। आज आप जस्टिस प्रिय रहेंगे, यानी कोई भी गलत काम करने के लिए आपका मन गवारा नहीं करेगा और ना ही आप अपने नजरों के सामने किसी को कुछ गलत करते देख सकते हैं। आज आप बहुत ज्यादा न्याय न्याय प्रिय रहेंगे और हर वही काम करेंगे जो आपको मॉरली सही लगेगा। मकर राशि वाले आज बचपन से जुड़ी यादों से तरोताजा होंगे, बहुत सारे पुराने दोस्तों से मिल सकते हैं या फोन पे कनेक्ट हो सकते हैं, या हो सकता है कि आपको कोई बहुत सारी पुरानी ऐसी चीजें आपके हाथ में लगे जो शायद आपसे बचपन, आपके बचपन से रिलेटेड है या आपके पेरेंट्स से रिलेटेड है। कुंभ राशि वाले आज पूरी तरीके से आराम करने के मूड में है। आपके पास किसी चीज की कोई कमी नहीं है, ना पैसे की कमी है, ना प्यार की कमी है, ना रिलेशनशिप की कमी है। आज आप फुल तरीके से दिन को एंजॉय करने के मूड में हैं। मीन राशि वाले आज लड़ाई झगड़े से दूर रहें। कोशिश करिए कि किसी भी दूसरे के झगड़े में ना पड़े और आपके हो सकता है वर्क प्लेस में कुछ चैलेंजेस ऐसे हों जिसको आप कहते हैं कि आपको फाइट करके ही उन चैलेंजेस को फेस करना है, तो वो सिचुएशंस हो सकता है आज आपके सामने क्रिएट हो आपके वर्क प्लेस में। डोंट वरी, क्योंकि आप जो भी फाइट अपने वर्क प्लेस पे करेंगे अपने काम को लेकर के, आप उसमें सक्सेसफुल होंगे। इससे ज्यादा इंफॉर्मेशन के लिए आप मुझे कमेंट में मेंशन कर सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में दिए हुए मेरे नंबर से मुझे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। Thank you.